Hello everyone, welcome back to the new video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप थ्री सिलेक्टेड स्मार्टफोनों के बारे में, जो कि आपको बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर देखने को मिल जाएंगे, जिनके अंदर आपको किसी फीचर को लेकर कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। फ़ोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छी डिजाइन देखने को मिलेगी, काफ़ी तगड़ा पावरफुल चिपसेट देखने को मिल जाएगा, कैमरा सेटअप भी आपको एकदम बेटर देखने को मिलेगा, साथ ही में आपको इसकी सपोर्ट भी देखने को मिलेगी। ओवरऑल सारी फीचर फ़ोन के अंदर आपको एकदम बेस्ट देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, इस प्राइस पॉइंट पर अगर आप एक न्यू फ़ोन बाय करने की सोच रहे हो तो आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरी देख लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आपको इस प्राइस पॉइंट पर कौन सा फ़ोन परचेज करना चाहिए, आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट रहने वाला है। तो दोस्तों, बिना टाइम इसकी वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और बात कर लेते हैं फर्स्ट फ़ोन के बारे में, जो कि रहने वाला मोटोरोला की तरफ से Motorola G eighty two five G. दोस्तों, इस फ़ोन के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छी डिज़ाइन देखने को मिलेगी, काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 6.6 इंचेस का AMOLED display panel देखने को मिलेगा, साथ ही में आपको 120 का रिफ्रेश रेट, 86.4% का screen to body ratio. Chipset के बारे में बात करें तो आपको ऑक्टा कोको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 फाइव का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड ट्वेल्व पर बेस्ड है, अपग्रेड टू एंड्रॉइड थर्टीन देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं वेरिएंट के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको one twenty eight G B plus six G B RAM का बेस वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। मेन कैमरा आपको ट्रिपल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का विद OIS के साथ, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप ten eighty P by thirty maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का। थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक फोन के अंदर दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टाइप सी देखने को मिलेगी टू पॉइंट ओ। बात कर लेते हैं फ़ोन के सेंसर्स के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगर सेंसर देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं फ़ोन की बैटरी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई, जो कि सपोर्ट करेगी थर्टी वाट फास्ट चार्जिंग को। अब बात कर लेते हैं फ़ोन के परफॉर्मेंस के बारे में, लाइक एंट स्कोर के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको three lakh plus around AnTuTu score देखने को मिल जाएगा, लाइक फोर लाख के अप्रॉक्स देखने को मिलेगा। अब फाइनली बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको बैक फ्रेम दोनों प्लास्टिक के देखने को मिलेंगे, वाटर रेपेलेंट डिजाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ग्लास की प्रोडक्शन डिस्प्ले के अंदर है, 173 ग्राम का वेट है, 8 एम एम की थिकनेस है। तो दोस्तों, इस फोन को आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के सेकंड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहने वाला रियलमी की तरफ से Realme Narzo 60 Pro 5G। दोस्तों, इस फोन के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छी डिजाइन देखने को मिलेगी। बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको 6.7 इंच का AMOLED कर्व डिस्प्ले पैनल देखने को मिलेगा, जो कि वन बिलियन कलर के साथ आता है। साथ ही में आपको एच डी टेन प्लस की सपोर्ट दी गई है, वन ट्वेंटी का रिफ्रेश रेट, 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस, 90.5% का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। बात कर लेते हैं फ़ोन की चिपसेट के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर का मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का हाईली पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 पर बेस्ड है। Realme UI 4.0 का एक्सपेंड देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको One hundred twenty eight G B plus eight G RAM का बेसमेंट दिया गया है फ़ोन के अंदर। मेन कैमरा आपको डुअल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा हंड्रेड मेगापिक्सल का विद ओएस के साथ टू मेगापिक्सल का डेप्थ, एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप फोर के वाइट थर्टी maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा सिक्सटीन मेगापिक्सल का। थ्री पॉइंट फाइव का जैक फ़ोन के अंदर नहीं दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टाइप सी देखने को मिलेगी two point O. Under display fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करेगी सिक्सटी सेवन वाट फास्ट चार्जिंग को। बात कर लेते हैं फ़ोन के कलर स्क्रीन के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको फर्स्ट कलर देखने को मिलेगा मार्स ऑरेंज, सेकंड जो मिलने वाला है कॉस्मिक ब्लैक। अब फाइनली बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको बैक फ्रेम जो है लेदर और प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। गिलास की प्रोडक्शन डिस्प्ले के अंदर है। 185 ग्राम का वेट दिया गया है। 8.2 mm की थिकनेस है। तो दोस्तों इस फ़ोन को भी आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं इस लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहने वाला है टेक्नो की तरफ से टेक्नो कैमन ट्वेंटी प्रो 5G। दोस्तों इस फोन के अंदर आपको काफ़ी अच्छी डिजाइन देखने को मिल जाएगी, काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिलेंगे, साथ ही में आपको काफ़ी अच्छा तगड़ा पावरफुल चिपसेट भी देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। फोन के अंदर आपको 6.67 इंचेस का AMOLED display पैनल देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको 120 का रिफ्रेश रेट, 87.0% का screen to body ratio, display के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फंक्शन दिया गया है। बात कर लेते हैं चिपसेट के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर का मीडियाटेक डायमेंसिटी 8050 का हाईली पावरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन पर बेस्ड है। एच आई ओ एस थर्टीन का एक्सपेंड देखने को मिलेगा। साथ ही में आपको two hundred fifty six G B plus eight G B RAM का बेसमेंट दिया गया है फ़ोन के अंदर। मेन कैमरा आपको ट्रिपल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा। रियर कैमरा सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का विद ओ एस के साथ, टू मेगापिक्सल का मैक्रो, टू मेगापिक्सल का डेप्थ, रिंग एलईडी फ्लैश देखने को मिलेगी मेन कैमरे के अंदर। मेन कैमरे से आप फोर के वाई थर्टी maximum video record कर पाओगे। सेल्फी कैमरा आपको सिंगल सेटअप के साथ देखने को मिलेगा थर्टी टू मेगापिक्सल का। सेल्फी कैमरे के अंदर आपको डुअल एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगी। थ्री पॉइंट फाइव का जैक फोन के अंदर दिया गया है। यूएसबी की बात करें तो आपको टैप सी देखने को मिलेगी two point O with O T C connect. Under display fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करेगी थर्टी थ्री बाट फास्ट चार्जिंग को। बात कर लेते हैं फ़ोन के कलर स्क्रीन के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको फर्स्ट का जो देखने को मिलेगा डार्क बेल्किन, सेकंड जो मिलने वाला सीरेनिटी ब्लू। अब फाइनली बात कर लेते हैं फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। फ़ोन के अंदर आपको बैक फ्रेम और प्लास्टिक के देखने को मिलेंगे। गिलास की प्रोडक्शन डिस्प्ले के अंदर है। 193 ग्राम का वेट दिया गया है। 7.8 एम एम की थिकनेस है। तो दोस्तों इस फोन को भी आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो और इन फोन में जो भी फोन आपको ज़्यादा बेस्ट लगा हो उस फोन को अपनी नीड एंड प्योरिटी के हिसाब से कंसीडर कर सकते हो। वीडियो आपको जरा भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स कर देना और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा और थोड़ा सा हमारा भी।